इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके Redmi Mobile Me Bluetooth work नहीं कर रहा है तो इसका क्या सॉल्यूशन है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हम ब्लूटूथ को ओपन करते हैं और ब्लूटूथ यहाँ पे वर्क नहीं करती है। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि सबसे पहले तो ब्लूटूथ पे जाना है, क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि चेक कर लेना है कि आपका ब्लूटूथ वर्क क्यों नहीं कर रहा है। तो अब सबसे पहले आप देख लेंगे अपने मोबाइल के सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है कि आपको चेक कर लेना है कि अप टू डेट फ़ोन, कि यहाँ पे मोबाइल अप टू डेट है या नहीं। अगर कोई अप टू डेट आया हुआ है तो अप टू डेट कर लेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, ब्लूटूथ पे जाएंगे और ब्लूटूथ पे जैसे जाएंगे तो आपको क्या करना है कि एडिशनल सेटिंग्स पे चले जाना है और एडिशनल सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको क्या करना है, ब्लूटूथ ब्लॉक लिस्ट पे जाना है और यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्शन सेटिंग पे जाना है और यहाँ पे देख लेना है कि कोई आपने ब्लॉक तो नहीं किया हुआ है। और इसके बाद आपको क्या करना है कि show Bluetooth device without name, यहाँ पे आपको इसको भी इनेबल कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है कि ऐप टर्निंग ऑन ब्लूटूथ, इस पे जाके गूगल प्ले सर्विस पे जाना है और आपको अपने यहाँ से गूगल प्ले सर्विस पे आप जाएंगे कैसे, आप चले जाएंगे ऐप्स में पहले और ऐप्स में जाने के बाद जाना है मैनेज ऐप्स में और यहाँ पे आपको टाइप करना है गूगल प्ले सर्विस। यहाँ पे जैसे आप टाइप करेंगे गूगल प्ले सर्विस, यहाँ पे आपको दिखता है गूगल प्ले सर्विस। तो क्लियर डाटा पे जाके क्लियर कैच करके क्लियर कैच कर देना है, फोर स्टॉप पे जाके फोर स्टॉप कर देना है और आपको स्टोरेज पे जाके स्टोरेज पे जाके क्लियर डाटा पे जाके क्लियर कैच कर देना है। इसके बाद आपका जो ब्लूटूथ है वो वर्क करती हुई होगी और इसका यही सॉल्यूशन है। तो यहाँ पे वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब।